भारत निर्वाचन आयोग नी बॉलिवुट में अपनी अलग पहचान बनानी वाली एक्टर राजकुमार राओ को नेशनल आइकन बनानी का फैसला किया है Election Commission of India 26 अक्टूबर को राजकुमार राओ को अपना नेशनल आइकन नेउक्ट करेगा लेकिन सवाल ये उठता है कि अक्टिंग में अपना सिक्का जमाने वाली राजकुमार राओ का चुनाव आयोग से भला क्या संबर तो आपको बता दें कि एक नेशनल आइकन का काम होता है वोटिंग को लेकर लोगों को जागरो करना वोटिंग प्रतीशत बढ़ाने की कोशिश करना जिसके लिए भारत निर्वाचन आयोग में राजकुमार राओ पर भरोसा जटाया है लेकिन अब देखने वाली बात ये होगी कि राजकुमार राओ को नेशनल आइकन बनाने का फाइदा कितना मिलता है आपको बता दें कि राजकुमार राओ से पहले इसी साल अगस्त के महीने में पूर्व भारती अक्रिकेटर सचन तिंदुलकुर को नेशनल आइकन बनाया गया था आगामी चुनाव को देखते हुए भारत निर्वाचन आयो का फोकस सबसे ज्यादा युवाओं पर है यही वज़ा है कि इस पद के लिए राजकुमार राओ का चैन किया गया है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रही है हमारे साथ और देखके रही है योस 24